ये बताएं कि इंडिया अलायंस की तरफ से पहले घोषित उम्मीदवार हैं आप, किस तरीके से देखते हैं इस अपॉर्चुनिटी?
धन्यवाद देता हूं हमारे नेता को, बहुत बहुत करोड़ों धन्यवाद देता हूं। ये इत्तेफाक ही मैं पहले पहला उम्मीदवार हूं। पहला उम्मीदवार होने से कोई बहुत सर दरवाजा दरवाजा से डाली सर आइए सर, तो मैं ये ये इत्तेफाक है, लेकिन मेरा सौभाग्य है अगर मैं पहला उम्मीदवार घोषित हुआ हूँ तो I am very happy naturally, अच्छी बात है। मैं धन्यवाद देता हूँ नेतृत्व को।
Devesh Chandra Thakur सीतामढ़ी के लिए क्या करेंगे?
जो एक सांसद को करना चाहिए उसमें कोई बात किसी काम को नहीं छोड़ूंगा।
राम मंदिर बन रहा है, लंबे वक्त से राम मंदिर एक बड़ा मुद्दा था बीजेपी के पास और अब जाकर भव्य निर्माण होने जा रहा है राम मंदिर का। सीतामढ़ी में सीता मंदिर नहीं है अभी तक, आपको लगता है उपेक्षा की गई है लंबे वक्त से?
नहीं, मंदिर तो है ही, मंदिर तो है ही, लेकिन जैसे आपने कहा कि बहुत भव्य राम मंदिर बना है, उसके लिए हम लोग पूरे देश के लोग बहुत खुश हैं, इसमें कहीं कोई शक नहीं है। और हम करोड़ों धन्यवाद देते हैं केंद्र सरकार को कि उन्होंने इतना अच्छा काम वहाँ किया है, कर रहे हैं और करें, इसकी बहुत खुशी हमें। लेकिन हमारा एक यक्ष प्रश्न है केंद्र सरकार से कि माँ सीता की निग्लेक्ट क्यों की गई है, आज से नहीं और सिर्फ इस सरकार से नहीं, इससे पहले जितनी सरकारें रही हैं किसी ने सीतामढ़ी पर माँ सीता पर ध्यान नहीं दिया है। क्यों? ठीक है, पहले वालों ने नहीं ध्यान दिया, आप दस साल से हैं, तीसरे बार आप का चुनाव अभी होने जा रहा है आपका तीसरे टर्म का, हम लोग भी आपके सामने हैं, खड़े हैं। तो ऐसा क्यों कि पूरी दुनिया अयोध्या जान रही है और सीतामढ़ी के हिंदुस्तान में भी इसकी चर्चा नहीं होती है, और क्यों उन <coughs> उनका निग्लेक्ट क्यों, माँ सीता का निग्लेक्ट क्यों? अब बीसों हजार करोड़ अयोध्या में लगाए हैं, अब दस प्रतिशत लगा देते, दो हजार करोड़ लगा देते हमारे सीता, मैं समझता कि आप न्याय कर रहे हैं। क्यों ये निग्लेक्ट क्यों और कब तक? ये बहुत बड़ा प्रश्न है सीतामढ़ी वालों के लिए, बहुत बड़ी सेंटिमेंटल और पूरे बिहार के लिए सेंटिमेंटल चीज है कि माँ सीता की निग्लेक्ट क्यों की जा रही है।
भव्य राम मंदिर जिस तरह बना, सीता के मंदिर की भी निर्माण की आप मांग करेंगे केंद्र सरकार?
हमेशा से करते आए हैं, आज से नहीं। मैं बीस बाईस साल से विधायक हूं, शुरू से कहते आया हूं, हर मीटिंग में कहता हूं कि माँ सीता की निग्लेक्ट क्यों हो रही है। भारतीय जनता पार्टी की सरकार दो हज़ार चौदह में बनी, उससे पहले से हम लोग करते हैं। मैं दो हज़ार दो से विधायक हूं, उससे पहले से ही मांग करते आए केंद्र सरकार से कि भाई इसको कब टेकअप कीजिएगा आप लोग।
राज्य सरकार की तरफ से क्या किया गया सीता मंदिर?
सरकार की तरफ से जो राज्य सरकार की ताकतें हैं वो की जाती है, हमेशा से की जाती है। अभी करीब दस दिन पहले बहत्तर करोड़ रुपए का पूरे काम शिलान्यास आदरणीय मुख्यमंत्री खुद आके गए हैं सीतामढ़ी में, हम लोग थे वहां पर उपस्थित थे।
आप, आप चूंकि लोकसभा क्षेत्र से आप है सीतामढ़ी से, एक सवाल है कि सीतामढ़ी एक ऐसा लोकसभा क्षेत्र है जहां पर आपके नाम को घोषित होने में कोई विवाद नहीं हुआ। पहले से जो विधायक हैं उनको हटा, अभी वो मौजूदा JDU के ही विधायक हैं और उनका नाम हटा करके आपका नाम।
नहीं, JDU के सांसद हैं, JDU के सांसद हैं, हमारे मित्र हैं, छोटे भाई हैं पिंटू, वो बहुत अच्छे लोग हैं, अच्छा काम भी उन्होंने किया है। तो पहला हुआ है वो तो मैंने कहा आपको एक इत्तेफाक की बात है।
इंडिया अलायंस की तरफ से अब तक वन सीट वन कैंडिडेट की जो घोषणा हुई ही है, अभी तक सीट शेयरिंग का फॉर्मूला नहीं बना है और आपका नाम
वो इसलिए कि इंडिया अलायंस सीट शेयरिंग के लिए अभी तक बैठी नहीं है, वो खाली कोइंसिडेंस है, वो इत्तेफाक की बात है। मैंने कहा ये कल कोई ओकेजन, ये सीट डिक्लेयर करने का ओकेजन नहीं था, लेकिन मेरा सौभाग्य है ये इत्तेफाक के ही सही, इत्तेफाक के जरिए ही सही कि मेरा नाम अगर पहले डिक्लेयर हुआ तो it is it is it is it is my good fortune. मैं धन्यवाद देता हूँ नेताओं को।
ठीक है, बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए।
Thank you.
Devesh Chandra Thakur जो इस वक्त सीता मंदिर के निर्माण की न सिर्फ मांग कर रहे हैं बल्कि कह रहे हैं कि सालों साल तक सीता जी की उपेक्षा की गई देश में, हर कोई देश में बाहर हर जगह राम मंदिर या भव्य राम मंदिर की जिस तरह चर्चा हो रही है, सीता मंदिर या सीतामढ़ी की उपेक्षा की गई है अब तक। अपने सहयोगी श्रीचंद के साथ निधिश्री, ABP न्यूज़ दिल्ली।